करते हैं तो आप सभी स्टूडेंट के लिए बहुत बड़ी अपडेट निकल कर आ रहा है कि छत्तीसगढ़ में जो है पहली बार पुलिस विभाग में जो है पाँच हज़ार आठ सौ तिरपन पदों पर सबसे बड़ी भर्ती निकल कर आया है। और इस वीडियो में आप सभी को मैं कम्प्लीटली जानकारी बताऊंगा पुलिस भर्ती के बारे में कि किस तरह से आपका भर्ती जो है होना है, शैक्षणिक योग्यता क्या रहेगा, आयु सीमा जो है कितना है और कौन से कैटेगरी वाले स्टूडेंट को आयु सीमा में कितना जो है छूट दिया जाएगा, चयन प्रक्रिया जो है किस तरह से होगा। क्योंकि पुलिस भर्ती में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट अगर कोई होता है तो वो होता है आपका सिलेक्शन प्रोसीजर, कि सिलेक्शन प्रोसीजर जो है किस तरह से होगा, सिलेबस और एग्जाम पैटर्न क्या होता है, कौन कौन से सब्जेक्ट से आपके एग्जाम में क्वेश्चन जो है पूछे जाएंगे, प्रत्येक प्रश्न जो है कितने अंक का होगा, कितना समय आपको जो है एग्ज़ाम के लिए दिया जाएगा और कौन कौन से बुक आपको जो है पढ़ना चाहिए जिससे आप जो है पुलिस भर्ती परीक्षा एग्ज़ाम को जो है आप क्वालिफाई कर सके और आप जो है छत्तीसगढ़ में पुलिस जो है बन सकते हैं। और साथ ही इस वीडियो में बताऊंगा कि आपको आवेदन कब करना है और आवेदन करने की लास्ट डेट जो है क्या है। तो पाँच हज़ार आठ सौ तिरपन पोस्ट आप लोगों के लिए निकला है, तो इस मौके को जो है अपने हाथ से को जो है जाने मत दीजिए। एग्ज़ाम की प्रिपरेशन जितना हो सके बेस्ट दीजिए, अच्छे से एफर्ट लगा कर कीजिए, क्योंकि आप लोगों को सिर्फ एक ही बार चांस मिलता है। क्योंकि ये वैकेंसीज कब आएगा किसको पता, क्योंकि हर साल जो है आप लोगों के लिए इतने लेवल हाई लेवल पोस्ट पर जो है पाँच हज़ार आठ सौ तिरपन पोस्ट आप लोगों के लिए हर हर साल जो है वैकेंसीज नहीं आता। तो इस बार जो है आप लोगों के लिए वैकेंसीज आया है, तो आप जो है हंड्रेड परसेंट इस वैकेंसी में दीजिए और फुल डेडिकेशन के साथ जो है प्रिपरेशन कीजिए, जिससे आपका जो है सिलेक्शन हो सके और आप जो है छत्तीसगढ़ में पुलिस बन सकते हैं। और आपको जो है इसमें बहुत अच्छा सैलरी पैकेज जो है मिलता है, जिससे आपका फ्यूचर जो है ब्राइट हो जाएगा। तो पूरा लास्ट तक वीडियो को देखिए, आप लोगों को हर एक जानकारी पूरा कंटिन्यू बताऊंगा कि किस तरह से आपको जो है एग्ज़ाम को प्रिपरेशन करना है, जिससे आपका जो है सिलेक्शन हो जाएगा। तो सबसे पहले आप लोगों को शैक्षणिक योग्यता के बारे में बताना चाहता हूँ, एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में। तो इसके लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपका बारहवीं पास है, बारहवीं जो है आपका बोर्ड से जो है होना चाहिए, छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल रायपुर बोर्ड से होना चाहिए। और इसके साथ ही आपका जो है रोजगार पंजीयन होना चाहिए, ये कंपलसरी है। उसके बाद आयु सीमा की बात करें तो मिनिमम एज जो है आपका 18 वर्ष होना चाहिए और मैक्सिमम जो है 40 वर्ष होना चाहिए। एस सी एस टी को जो है आयु सीमा में पाँच वर्ष का छूट दिया जाएगा, ओ बी सी को जो है तीन वर्ष का दिया जाएगा। चयन प्रक्रिया की बात करें तो सबसे पहले तो आपका physical test, written exam, then medical test होगा। तो आपको सबसे ज़्यादा मेहनत जो है पुलिस भर्ती परीक्षा में आपको जो है फिजिकल में और रिटन एग्ज़ाम में जो है मेहनत करना पड़ेगा। मेडिकल टेस्ट तो खैर आपका जब आप फिजिकल और रिटन दोनों एग्ज़ाम आपका क्वालिफाई हो जाएगा, आपका सिलेक्शन हो जाएगा, then उसके बाद आपका मेडिकल टेस्ट होगा और उसके बाद आपको डायरेक्ट ज्वाइनिंग लेटर दे दिया जाएगा, आपको अप्रूव कर दिया जाएगा कि आपका सिलेक्शन जो है हो गया है। तो सबसे ज़्यादा आपको फिजिकल में जो है मेहनत करना है, क्योंकि जितना ज़्यादा आप जो है फिजिकल में मेहनत करेंगे उतना अच्छा अंक अगर आपका फिजिकल में आएगा। यदि आप रिटर्न एग्ज़ाम में कम मार्क्स भी लाते हैं फिर भी आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो आपको सबसे ज़्यादा जो है फिजिकल में जो है मेहनत करना है। आप में से काफ़ी स्टूडेंट ये होते हैं कि आप लोग जो है एग्ज़ाम की प्रिपरेशन नहीं करते। जब तक जो जो है कोई भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन निकल कर नहीं आया या कोई भी अपडेट नहीं निकल कर नहीं आता, आप लोग जो है परीक्षा की तैयारी, एग्ज़ाम की प्रिपरेशन नहीं करते, ना ही फिज़िकल की तैयारी करते, नहीं रनिंग की तैयारी करते हैं, ऊँची कूद, लंबी कूद और भाला फेंक, ये सभी चीज़ें फिज़िकल एक्टिविटी में जो है होता है और आप लोग जो है कोई भी तैयारी नहीं करते और जैसे कोई अपडेट आता है आप लोग तैयारी में जुट जाते हैं। यही आप लोगों की सबसे बड़ी गलती होता है जिसकी वजह से आपका सिलेक्शन नहीं हो पाता। तो आप सभी को मैं बताना चाहता हूँ, कहना चाहता हूँ कि पाँच हज़ार आठ सौ तिरपन पोस्ट आप लोगों के लिए निकला है, तो पुलिस भर्ती परीक्षा एग्ज़ाम की प्रिपरेशन जो है तैयारी करना शुरू कर दीजिए। यदि अभी से आप तैयारी करेंगे, फिज़िकल की तैयारी करेंगे और उसके साथ ही रिटर्न एग्ज़ाम के, तो आपका सिलेक्शन ज़रूर हो जाएगा और आप जो है छत्तीसगढ़ में पुलिस जो है बन सकते हैं। तो सबसे पहले तो आपको फिज़िकल में मेहनत करना होगा, देन उसके बाद रिटर्न एग्ज़ाम में मेहनत करना होगा। अब बात करते हैं कि सिलेबस और एग्ज़ाम पैटर्न क्या रहेगा और कौन-कौन से बुक आपको जो है पढ़ना चाहिए, क्योंकि आप लोगों ने तो देखा है कि बहुत सारा बुक जो है पब्लिश होता है कि पुलिस भर्ती के लिए ये बुक ये बुक करके, लेकिन उनमें से क्वेश्चन तो पूछा नहीं जाता और आप ऐसे काफ़ी स्टूडेंट को तो इसके बारे में पता नहीं होगा। तो आप लोगों को मैं बताना चाहता हूँ कि जो भी बुक आता है, सिंगल बुक आता है, उसमें मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन दिया रहता है, उनसे आपके एग्ज़ाम में क्वेश्चन नहीं पूछा जाता। आपको जो है एग्ज़ाम क्वालिफाई करने के लिए अलग-अलग बुक से, अलग-अलग पुस्तकों से जो है पढ़ाई करना पड़ता है। करीबन छः से सात बुक यदि आप पढ़ाई करेंगे छः से सात बुक से, उन सभी बुक में से पूरा बुक आप पढ़ेंगे, उसके बाद आपका मार्क्स जो है अच्छा आएगा और आप जो है रिटर्न एग्ज़ाम में बेस्ट परफॉर्म जो है आप कर सकते हैं। क्योंकि यदि आप सोचते हैं कि सिर्फ एक या दो ही बुक मैं पढ़ूंगा और इससे एग्ज़ाम क्वालिफाई हो जाएगा, तो ऐसा बिल्कुल भी होने वाला नहीं है। तो आपको छः से सात बुक जो है पढ़ना चाहिए। तो सबसे ज़्यादा मेन इंपॉर्टेंट होता है आपका छत्तीसगढ़ के बारे में, क्योंकि छत्तीसगढ़ के वैकेंसीज है और उसमें अगर आपको छत्तीसगढ़ के बारे में ही नॉलेज नहीं है तो आप जो है एग्ज़ाम को कहाँ से क्वालिफाई कर पाएंगे। तो सबसे ज़्यादा मेन इंपॉर्टेंट आपको छत्तीसगढ़ पर करना है, छत्तीसगढ़ के सामान्य जानकारी जीके के बारे में। तो छत्तीसगढ़ की कम्प्लीटली जानकारी के लिए यदि आपको कुछ भी पता नहीं हो, आप स्टार्टिंग से ही स्टार्ट शुरुआत करना चाहते हैं, छत्तीसगढ़ के बारे में जानकारी पाना चाहते हैं, तो इसके लिए मैं सबसे पहले आपको रिकमेंड करना चाहता हूँ हरिराम पटेल सर का कंपटीशन एकेडमी का छत्तीसगढ़ विशिष्ट अध्ययन। ये बुक इतना बेस्ट है कि आप लोगों को मैं क्या ही बताऊं, बहुत अच्छा उसमें पूरा छत्तीसगढ़ के बारे में पूरा नक्शा, हर एक चीज़ पूरा स्टेप बाय स्टेप हर एक चीज़ कम्प्लीटली जानकारी आपको बहुत अच्छे से बारीकी से एक्सप्लेन किया गया है इस बुक में, जिससे आप जो है छत्तीसगढ़ विशिष्ट अध्ययन के नाम से आता है। और आप जो है इस बुक को लीजिए, इसमें बहुत बारीकी से दिया रहता है, जिससे आप छत्तीसगढ़ के बारे में कम्प्लीटली जानकारी मिल जाएगा। यदि आपको बुक ढूंढने में, बुक खरीदने में परेशानी हो रहा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मैंने दे दिया है, आप जो है वहाँ से जाकर बुक को परचेस कर सकते हैं। उसके बाद बात करते हैं करंट अफेयर्स के बारे में।
तो छत्तीसगढ़ के करंट अफेयर्स और इंडिया के करंट अफेयर्स, क्योंकि आप लोगों को लगता है कि जैसे अपने इंडिया का पार्टी हो गया कि कौन कौन से पार्टी से बिलोंग करता है, ठीक उसी प्रकार जो है अदर कंट्री में यदि कोई देश में कोई प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति बन रहा है तो कौन से पार्टी से बिलोंग करता है, कब कौन से खिलाड़ी ने कौन से पुरस्कार जीता, तो इन सभी के बारे में आप लोगों को नॉलेज जो है होना चाहिए करंट अफेयर्स के बारे में स्वयं सहायकी घटनाक्रम के लिए। तो सबसे पहले आप लोगों को मैं इंडियन वर्ल्ड करंट अफेयर्स के बारे में बताना चाहता हूँ, उसके बाद छत्तीसगढ़ के लिए। तो सबसे पहले आपको इंडियन वर्ल्ड करंट अफेयर्स के लिए आपको प्रतियोगिता दर्पण मंथली मैगजीन आता है, इसी नाम से आता है प्रतियोगिता दर्पण मंथली मैगजीन। आप जो है इस बात को क्लियर सुनिए अच्छे से, और चाहे तो आप जो है अपने कॉपी में भी नोट डाउन कर सकते हैं। तो ये आता है आपका कितने रुपए में मिल जाएगा वो भी मैं आपको बता देता हूँ। पैंतीस रुपये में आपका पैंतीस से चालीस रुपये मिल जाएगा, इससे ज़्यादा आपका नहीं आएगा। पैंतीस से चालीस रुपये में आपका प्रतियोगिता दर्पण मंथली मैगजीन रिलीज़ होता है, वो आपको ले लेना है। इसके साथ ही आपको छत्तीसगढ़ के करंट अफेयर्स के लिए विकास परख का मासिक पत्रिका लेना है, और विकास परख का मासिक पत्रिका पच्चीस से तीस रुपये में आ जाता है। इसके बाद आपको अर्जुना का करंट अफेयर्स लेना है, क्योंकि छत्तीसगढ़ के करंट अफेयर्स के लिए आपको दोनों से पढ़ाई करना, और अर्जुना का करंट अफेयर्स इतना बेस्ट होता है कि आप लोग यदि अर्जुना का करंट अफेयर्स पढ़ेंगे तो आप लोगों को कम्प्लीटली हर एक चीज़ बहुत बेसिक से लेकर एडवांस नॉलेज बहुत अच्छे से बारीकी से और बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करके दिया जाता है, तो आप जो है ले सकते हैं। तो इनसे जो आप एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कीजिए और आप जो है छत्तीसगढ़ में पुलिस जो है बन सकते हैं। और उसके बाद बात करते हैं आपके संविधान के बारे में। तो संविधान के लिए जो है आप एम लक्ष्मीकांत की भारत की राज्य व्यवस्था इसको लेना है, क्योंकि आपके एग्ज़ाम में जो है संविधान से भी क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं। संविधान से आपके एग्ज़ाम में लगभग दस से बारह क्वेश्चन जो है पूछे जाएंगे, और क्वेश्चन जो है इतना टफ रहता है कि आप जो है आसानी से सॉल्व नहीं कर पाएंगे। तो संविधान के लिए जो है आपको एम लक्ष्मीकांत की भारत की राज्य व्यवस्था लेना है, क्योंकि मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि ऐसा कोई भी बुक नहीं है जिसमें संविधान के बारे में बहुत अच्छे से जानकारी हो। तो सबसे बेस्ट होता है वो होता है एम लक्ष्मीकांत की भारत की राज्य व्यवस्था। भारत की राज्य व्यवस्था संविधान के लिए इतना बेस्ट बुक है जिसमें आप लोगों को संविधान के बारे में संपूर्ण नॉलेज कम्प्लीटली जानकारी जो है मिल जाएगा। और इसके साथ ही आप जो है रीजनिंग के लिए, क्योंकि तार्किक वस्तुनिष्ठ अंक गणित आपके एग्ज़ाम में आता ही आता है, तो इसके लिए आपको अरिहंत का मास्टर रीजनिंग लेना है, जिसमें अरिहंत का मास्टर रीजनिंग में वर्बल, नॉन वर्बल और एनालिटिकल तीनों चीज़ें जो है दिया रहता है, और उसमें कम्प्लीटली बारीकी से पूरा हर एक चीज़, पूरा कॉन्सेप्ट आपका जो है क्लियर हो जाएगा। हर एक चीज़ बहुत बेसिक से लेकर एडवांस लेवल तक आपको सिखाया जाता है, जिससे आप जो है रीजनिंग में जो तार्किक रहते हैं उन क्वेश्चन को सॉल्व करने में आपको आसानी होगा और आप आसानी से उन क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। और उसके बाद बात करते हैं मैथ्स के लिए। तो मैथ्स के लिए आपको जो है डॉक्टर आर एस अग्रवाल का वस्तुनिष्ठ अंक गणित लेना है।
ये अगर आप गणित में वीक हैं, गणित के बारे में कुछ नहीं जानते हैं, मैथ्स में आप कमज़ोर हैं, मैथ्स को देखकर आपको डर लगता है, तो आपको डरने की कोई बात नहीं है। मैथ्स में तैयारी कीजिए और आपका सिलेक्शन ज़रूर हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। यदि आपको बुक खरीदने में परेशानी हो रहा है, जैसे मैंने आपको पहले बताया, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, आप जाकर doctor S R S Agarwal sir का बुक ले सकते हैं, एम लक्ष्मीकांत का, और अरिहंत का मास्टर रीजनिंग ले सकते हैं, अर्जुना का करंट अफेयर्स ले सकते हैं। बुक सभी बुक का डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, बुक जो है आप वहां से जाकर परचेस कर सकते हैं और पढ़ाई जो है अच्छे से कर सकते हैं। तो आप सभी स्टूडेंट के लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है कि छत्तीसगढ़ में जो है पहली बार पाँच हज़ार आठ सौ तिरपन पदों पर जो है पुलिस भर्ती जो है आप लोगों के लिए निकलने वाला। बात करें कि इसके लिए आपको आवेदन कब करना है और आवेदन करने की लास्ट डेट जो है क्या है, तो आप सभी को बताना चाहता हूँ कि इसके लिए जो है अभी ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आया है कि पाँच हज़ार आठ सौ तिरपन पोस्ट के लिए आपको इस डेट से जो है आवेदन करना है और आवेदन करने की लास्ट डेट है। इतना आ गया है कि पाँच हज़ार आठ सौ तिरपन पद आप लोगों के लिए निकलने वाला है पुलिस विभाग में और हंड्रेड परसेंट आपका पाँच हज़ार आठ सौ तिरपन पोस्ट जो है निकलने वाला है, उस पर आपका सिलेक्शन होगा। तो थोड़ा सा पेशेंस रखिए, थोड़ा सा धैर्य सब्र रखिए, आप लोगों के लिए जल्द ही संबंध में जो है हम सभी को नोटिफिकेशन जो है देखने को मिल जाएगा। तो आप जो है एग्ज़ाम की प्रिपरेशन जो है अभी से स्टार्ट कीजिए, जिससे आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो यही जानकारी आप सभी लोगों को मैं देना चाहता था। तो I hope आप सभी को मेरे द्वारा दी गई सभी जानकारी पसंद आए। अगर जानकारी आप लोगों को पसंद आए प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर देना, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी जानकारी सबसे पहले आप सभी को मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thank you.